प्रेंट्स वेलकम बेक टो और यूट्यूब चैनल दोस्तो आज के वीडियो में बात करेंगे विंक लिंक और इससे जुड़ी कुछ अपडेट्स की साथी 2021 के एंड तक इसका प्राइस कितना जा सकता है इसके बारे में भी आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा साथी BTT और ट्रोन का प्राइस कितना पंप कर सकता है इससे जुड़ी कुछ अपडेट्स आपके साथ शेयर करूँगा लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल बना हैं दोस्तो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बला इगन को प्रेस करें ताकि आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक सबसे पहले प्राप्त हो सके दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं सबसे पहले मार्केट जो है वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है कि अभी जो विंक लिंक है उसका प्राइस लगबग 0.026 है और 24 अवर्स में लगबग 2% नीचे की ओर आया है मार्के रेंक है 130 और लग 0.03 का लेवल है उसको क्रॉस नहीं कर रहा है अगर आप यहां पर चार्ट देखे तो आपको इसका प्राइस डंप होता ही दिखाई दे रहा है नीचे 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 ही आ रहा है कई लोगों ने विंक को खरीदा है जो मीडियम इंवेस्टर है या जो स्मॉल इंवेस्टर स उन्होंने इस पर पेसा लगाया हुआ है क्योंकि इसका जो प्राइस है वो अट्रेक्टिव हो एक तरीके से कम है इस वज़ासे कई लोगों ने इस पर दाव खेला है कि विंक का लिंक का आने वाले समय में एक फ्यूचर में बहुत ही अच्छा कोईन साबित हो सकता है दोस 76% का पंप मतलब कई लोग यहाँ पर अभी इसे बाई कर रहे हैं क्योंकि एक अच्छा प्राइस है कई लोगों ने इसे ज्यादा प्राइस में खरीदा है तो उनसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इसे हाई प्राइस में खरीदा है तो होल्ड करके रखिए टाइट hold आने वाले समय में जो कुछ समय है अगर आप अभी इसे sale कर देंगे तो आपको नुकसान ही होना है तो कोशिश करें कि आप थोड़ा रुके क्योंकि रुकोगे तो यहाँ पर फाइदा हो सकता है अगर loss में बेचना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है बेच सकते हो पर से नीचे है जो प्राइज गया था अप्रेल 5 में तीन महीने पहले जब इसका प्राइज था 0.22 दोस्तो इसका रीजन था जो विंक लिंक है उसका प्राइज बढ़ा था क्योंकि वहाँ पर बीटीसी का प्राइज बढ़ा था वीट कोईन का प्राइज बहुत ज़्यादा पंप हुआ था अपने हाई लेवल पर था तो लगबग दिसमबर एंडिंग तक इसका प्राइज जा सकता है इंडियन रूपीज में 0.07 मतलब अभी आप जो देख रहे हैं एक 0 जो है वो कम नहीं होगा 0.026 अभी प्राइज सल रहा है और दिसमबर एंडिंग तक मतलब जब 2021 एंड होने वाला होगा तब तक इसका प्राइज जा सकता है 0.075 मतलब आप देख सकते हैं कुछ परसेंटेज जहां पर पंप होगा लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि ये वापस से अपने all time high को cross कर दे अगर आपने इसे 10 पेसे में खरीदा है 20 पेसे में खरीदा है तो आप अभी बहुत जादा नुकसान में ही है तो कोशिश करें कि अभी इसे hold करके रखिए, sale ना करें क्योंकि इसका price pump कर सकता है क्योंकि इससे जोड़ी बहुत अच्छी update जो है वो tweeter पर हर बार आती है वैसे विंक लिंक का मालिक को ने वो भी अभी तक समझ में नहीं आया है बहुत सारे सर्च किये हमने लेकिन वहाँ पर कुछ भी नहीं मिला लेकिन फिर भी अगर हम कहें तो इसको सबसे आदा support मिलता है जस्टीन ट्रोन का जो BTT और साथी ट्रोन के founder है और दोस्तों जब BTT और ट्रोन का price pump करेगा तो उससे विंक लिंक को भी फाइदा होगा अगर विंक लिंक का price pump करेगा तो उन दोनों को भी फाइदा होगा और इन तीनों से जुड़ी कुछ updates मैं आपको बताता हूँ जो ट्वीटर से निकल कर आ रही है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं हम आगा है प्लेटफॉर्म पर बेस्ट कॉइन जिसका यूज आप गेम्स खेलने में कर सकते हैं जो एप्लिकेशन से वहाँ पर विंक का यूज बहुत ज्यादा हो रहा है आज के समय में बीएसी डेली की जो लिस्ट आई है नमबर टू पर है बीटी और यहाँ पर आपको टी आरेक्स भी दिख जाएगा ट्रोन भी दिख जाएगा मतलब टीनो कॉइन जिनको यह सपोर्ट करते हैं जस्टीन सन वो बीएसी की लिस्ट हमें टॉप 10 में आये हैं कहें तो टॉप 5 में आये हैं जो बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों और कुछ भी ट्वीट से यहाँ पर इन्होंने किये हुए हैं जो ट्रोन से रिलेटेड है साथी बीटी से रिलेटेड है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं eToro released a quarterly report that focused on the crypto market progression over Q1 2020 जहाँ पर eToro की तरफ से एक list जारी की गई है most held crypto asset by eToro users जहाँ पर eToro users जो US में चलता है जहाँ पर US के लोग trading कर सकते हैं वहाँ पर उनके द्वारा जो सबसे ज़्यादा held किया गया crypto asset है उसमें number 6 पर जो rank कर रहा है वो है TRX आप यहाँ पर देख सकते हैं TRX number 6 पर rank कर रहा है तो एक तरीके से TRX, BTT और Wink से जुड़ी कुछ अच्छी updates निकल कर आ रहे हैं जिनके बारे में Justin Sun ने यहाँ पर बताया वैसे बारे में जस्तिन सन ने यहाँ पर बताया है इनके यहाँ पर Twitter handle से अफिशियल अकाउंटे इनका treasure awaits those who are patient keep holding on जहाँ पर यह कह रहे हैं Hey do you remember, remember what you should dollar BTT at 0.002 dollar जोस्तो यहाँ पर इससे जुड़ी कुछ अच्छी updates आ रहे हैं अगर आपने ज्यादा प्राइस में खरीदा है यहाँ पर Wink link को तो आपको थोड़ा wait करना चाहिए 2021 ending तक इसका प्राइस जा सकता है लगबग 0.075 तक और ज्यादा pump होने के लिए दोस्तो कुछ और नए प्रोजेक्स आना चाहिए इससे related जैसा कि आप जानते हैं यह किसी और exchange पर list हो जाया साथ ही जो coin की burning होती है अगर ऐसा हो जाएगा तो इसका प्राइस जरूर पंप करेगा दोस्तो और कोई भी latest update आती है Wink link से जुड़ी हुई या cryptocurrency से जुड़ी हुई तो हम आपको जरूर बताएंगे तो चैनल को subscribe करना ना भूले Thank you